उसकी कृपा, उसकी उदारता, उसकी दया सहज नहीं है। हम क्यों दरवाजा छोड़े महादेव का? मैं उनको धन्यवाद दूंगा, कम से कम तुम्हें दुख की घड़ी में देवाधिदेव महादेव याद आए। आपके दुख की घड़ी में अगर महादेव आपको याद आ रहा है तो समझ लेना महादेव ने आपको याद किया है कि तू कहीं मत जा, मेरे पास आ। डॉक्टर को भी दिखा, जांच भी करा, कीमो भी करा, इलाज भी करा, क्योंकि डॉक्टर भी शंकर का एक स्वरूप होते हैं, डॉक्टर भी शिव का एक स्वरूप है। डॉक्टर से जांच कराना चाहिए, डॉक्टर जो बोले वो दवाइयाँ खाना चाहिए, औषधि कराना चाहिए, पर साथ में मेरे महादेव पर विश्वास भी करना चाहिए। डॉक्टर शिव का एक स्वरूप होता है, उसको भी महादेव का स्वरूप माना गया। जिस समय पर कोरोना महामारी हुई, सब अपने अपने घर में थे, पर डॉक्टर रूपी शंकर सबके हॉस्पिटल में जाकर सेवा कर रहे थे। वो भी शिव का एक स्वरूप है, शंकर का एक स्वरूप है। करो उसकी विनती, उसका निवेदन। जयंती ने कार्य किया, मिर्ची डाली, यज्ञाचार्य शुक्राचार्य बाबा के शरीर में तड़फन उत्पन्न होने लगी। तड़फन हुई और मुख से शुक्राचार्य जी के निकल गया महादेव। जो निकला महादेव, शिव सामने खड़े थे। शंकर ने देखा, शुक्राचार्य तुम्हारे शरीर में इतना भयंकर रोग। शुक्राचार्य जी कहते हैं, बाबा रोग रोग नहीं लगता जब आप सामने होते हो। रोज शंकर के सामने जाओगे तो किसी बड़े रोग तुम्हारे शरीर में प्रवेश नहीं करेगा। मेरा पुरुषों से भी निवेदन है, कभी मत सोचो कि मैं वीआईपी की, मेरी दुकान की, मेरी प्रॉपर्टी की, मेरी जमीन की, मेरी जायदाद। कभी अहंकार में मत जियो। घर से लोटा भरकर पानी उठाकर शंकर के मंदिर जाया करो। पत्नी नहीं कहे तुमसे कि मंदिर जाओ तो भी जाओ। दुकान जाते समय एक लोटा झोले में, जैसे तुम्हारी किताब ले जाते हो, टिफिन ले जाते हो, एक बॉटल एक लोटा झोले में डाल के ले जाओ। दुकान जाते समय, ऑफिस जाते समय बीच में जो मंदिर मिले वहीं चढ़ाकर अपनी दुकान चले जाओ, पर अपना फर्ज पूरा करो। वो दुख की घड़ी में साथ होता। एक पत्र आया, उस पत्र में एक बहन ने लिखा, मैं ममता चौहान, मेरे पति की सलून की दुकान है, नाई की दुकान है। गुरुदेव, सलून की दुकान किराए की, उसका भाड़ा देना पड़ता, छोटे छोटे दो बच्चे, उनका पालन, शिक्षा, घर में खाने तक के लाले, कुछ भी नहीं, बहुत दुखी थे गुरुदेव। तब मेरी बहन ने मुझसे कहा कि तू टीवी पर Katha आती है सुना कर, बाबा पर भरोसा करा कर। मैंने अपने पति से कहा, जो सलून की दुकान चलाता है, कि तुम्हारी पानी की बोतल सलून में ले जाने के लिए मैं भरती हूँ, वो बोतल से ऐसा ऐसा करते हैं ना, सलून में भरती हूँ बोतल, एक बोतल मैं अलग से भर के दूंगी तुमको, तुम महादेव को चढ़ाकर चले जाया करो। मेरे पति ने महादेव को जल चढ़ाना प्रारंभ करा। गुरुदेव, किराए की दुकान में थे, किराए के मकान में थे, खाने के भी लाले थे। एक प्रदोष से दूसरा प्रदोष हुआ, जल चढ़ाते चढ़ाते एक महीना निकला। गुरुदेव, बाबा ने कृपा कर कर जो किराए की दुकान थी वह हमारी कर दी। बाबा को क्या वर्णन करूं, जल चढ़ाते चढ़ाते बाबा ने हमारे खुद का मकान कर दिया। मैं बाबा को यहाँ प्रणाम करने आई हूँ, उस बाबा ने जो हाथ पकड़ा, मैं बाबा को धन्यवाद देने के लिए आई। यह शिव तत्व ओघड़ी शंकर है, त्रिकालदर्शी कैलाशी अविनाशी शंकर है। उसको पहचान लो, जिस दिन नहीं पहचान पाओगे बाद में मालूम पड़ेगा कि हमारे नगर में ये रतन लुटाए गए थे, हमने उसको कंकर समझ के छोड़ दिया। ये हीरा है शिव महापुराण की कथा जो लुटाई गई, तिजोरी का माल, वो हमने छोड़ा। हम अपनी अहंकार में इस तिजोरी के माल को छोड़ दिए, समझ नहीं पाए, परख नहीं पाए। हीरे को हर कोई नहीं परख सकता, जोहरी चाहिए तो हीरे की परख होती है। शिव महापुराण को हर कोई नहीं परख सकता, उसको परखने वाला शंकर का भक्त चाहिए, तब परख सकता। पहचान हो गई। शिव जी ने आकर जयंती से कहा, जयंती, शुक्राचार्य जी के शरीर में रोग हो रहा है, तुम इसको शांत करो। जयंती कहती मैंने मिर्ची डाली, मैंने गलती कर दी, मैंने क्षमा कर दी, मैं माफी मांगती हूं। शिव जी कहते हैं ऐसे क्षमा नहीं होगी, जाओ अखंड जाप करो। अखंड जाप जयंती ने करा, देवाधिदेव महादेव की कृपा से शुक्राचार्य जी का शरीर ठीक हुआ। शंकर जी ने कहा मांगो क्या चाहिए? संजीवनी मंत्र दे दो। संजीवनी मंत्र? हाँ, क्या करोगे? बस आप कृपा करो, किसी को मरने नहीं दूंगा, कहीं ना कहीं अच्छी जगह पर इस मंत्र का प्रयोग करूंगा। देवाधिदेव महादेव ने शुक्राचार्य जी को संजीवनी मंत्र दे दिया।
शुक्राचार्य संजीवनी मंत्र को धारण कर लिए, असुर मरते शुक्राचार्य जी जीवित कर देते। देवता घबराने लगे कि ये तो बड़ा गड़बड़ काम हो गया, अब तो असुर मरते ही नहीं है, उनके कानों में मंत्र जाता है, जिंदा हो जाते। ऐसा बड़ा क्रम चलता रहा, देवता बड़े परेशान रहे, बड़े दुखी रहे। वो मंत्र शुक्राचार्य जी को मिला। लोग पूछे तुमसे संजीवनी मंत्र कौन सा है, आप कह देना नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। ये वो मंत्र है, महामृत्युंजय मंत्र, संजीवनी वो मंत्र है जिसको हम जप सकते हैं। सुंदर प्रसंगों का स्मरण करा। 12 ज्योतिर्लिंग की कथा का वर्णन आता है। सुंदर सोमनाथ जी का वर्णन किया गया, चंद्र की काया के रोग से मुक्त किया गया। मल्लिकार्जुन बाबा षडानंद कार्तिकेय रुष्ट होकर गए, उनको मनाया गया। महाकालेश्वर दूषण नाम के राक्षस के संहार के लिए शिव प्रकट हुए। ओमकारेश्वर विंध्य नामक पर्वत तप कर कर शिव जी को पाया। केदारेश्वर नर नारायण ने तप कर कर भगवान को पाया। फिर आया है भीमा शंकर, कुंभकर्ण के बेटे भीम को मारा शिव जी ने तो भीमा शंकर कहलाए। फिर आया विश्वनाथ, मनु शतरूपा ने तप कर कर भगवान शंकर को पाया। त्र्यंबकेश्वर गौतम बाबा पर गौ हत्या का दोष लगा, शिव जी की आराधना कर कर मुक्त हुए। अगला वर्णन आया वैद्यनाथ, रावण शिव जी को ले जाते ले जाते भूमि पर रखा, शिव जी वैद्यनाथ जी के रूप में विराजमान हुए। नागेश्वर, दारुक नाम के राक्षस का संहार शिव जी ने करा, नागेश्वर के रूप में विराजमान हुए। रामेश्वरम, राम जी ने शिव जी की स्थापना करी, रामेश्वरम के रूप में स्थापित हुए। कृष्णेश्वर, सुधर्म नाम के ब्राह्मण की पत्नी घुष्मा के बेटे को सुदेहा ने मार दिया था, उसको बाबा ने जीवित करा, कृष्णेश्वर नाम पड़ गया। तुमरुका जी चंचुला देवी को पावन शिव महापुराण की कथा श्रवण कराते हैं। चंचुला का पति बिंदु प्रेत योनि से मुक्त हो जाता है।